नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher's Solution के यूट्यूब चैनल पे। Important Question की सीरीज़ में आज मैं डिस्कस करने वाला हूं आपके साथ UNIT- 5 के Most Important Questions, जो कि आपके रहेंगे ज्ञान एवं पाठ्यचर्या के, यानी कि Knowledge and Curriculum के आपका ये सब्जेक्ट रहता है। BEd 2nd Year का आपका ये सब्जेक्ट रहता है, ठीक है। जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ 100% वही आपके एग्जाम में आपको मिलने वाले हैं। उन्हें याद करके आप अपनी अच्छी मेरिट काफ़ी ईजीली बना लेंगे। इसलिए चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन आते रहें। कोई भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो MJP University की जो भी BEd 1st year 2nd year के उनके बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को स्टार्ट करते हैं जल्दी से। लास्ट है इस पेपर की आज की, ये आपकी लास्ट यूनिट है, आज इसको फिनिश करके नेक्स्ट पेपर जल्दी से स्टार्ट करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका UNIT- 5 का आपका रहता है। पहला क्वेश्चन जो कि इंपॉर्टेंट आपका रहेगा, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। पहला क्वेश्चन है आपका पाठ्यक्रम, पाठ्य वस्तु तथा पाठ्यचर्या से आप क्या, आपका क्या तात्पर्य है, स्पष्ट कीजिए। What do you mean by the curriculum, syllabus and course of study, explain. तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट आपका रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा या फिर अपने मॉडल पर इसको टिक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि UNIT- 5 का आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा UNIT- 5 का, वो आपका यह है कि पाठ्य पुस्तक की आवश्यकता को समझाइए, पाठ्य पुस्तकों के मूल्यांकन का मापदंड बताइए, ठीक है। Explain the need of text book, describe the scales of evaluating text book. तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा या फिर अपने मॉडल पर इसको टिक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, देखो ऐसे भी पूछा जा सकता है, आप देख सकते हैं कि पाठ्य पुस्तकों के मूल्यांकन से क्या मापदंड है, माध्यमिक स्तर पर किसी विद्यालय विषय की पाठ्य पुस्तक का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए, ठीक है। ऐसे भी ये क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है, ठीक है। What are the criterias of evaluating text books, critical evaluate the text book of any school subject at secondary level. तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट आपका रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट आपका रहेगा UNIT- 5 का।
नेक्स्ट क्वेश्चन यूनिट फाइव का जो आपका इंपॉर्टेंट रहता है वो आपका यह है कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 की विस्तृत विवेचना कीजिए। Discuss in detail the national curriculum framework 2005। तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है। एनसीएफ 2005 ये आपको जरूर करके जाना है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने मॉडल पर इसको टिक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं यूनिट फाइव का जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका यह है कि शिक्षक शिक्षा हेतु राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2010 एन सी एफ टी ई 2010 का वर्णन कीजिए, ठीक है। Describe the national curriculum framework for teacher education 2010। तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट भी आप ले लीजिएगा, अपने मॉडल पर इसको टिक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा यूनिट फाइव का। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहता है यूनिट फाइव का वो आपका ये है, काफ़ी ज़्यादा ये वाला क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। राष्ट्रीय पाठ्यक्रम संरचना एनसीएफ 2005 की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। Describe the main features of national curriculum framework 2005। तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसको आपको जरूर करके जाना है, ठीक है। ऐसे भी आ सकता है कि राष्ट्रीय पाठ्यक्रम संरचना एनसीएफ 2005 की प्रमुख विशेषता क्या है, विस्तारपूर्वक स्पष्ट कीजिए। What are the main features of national curriculum framework 2005 explain in detail. तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा या फिर अपने मॉडल पर इसको टिक कर लीजिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि आपका यूनिट फाइव का जो कि आपके लास्ट यूनिट है, इंपॉर्टेंट आपका रहता है। शॉर्ट क्वेश्चन में जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा पहला क्वेश्चन वो आपका यह है कि पाठ्यक्रम मूल्यांकन के क्षेत्र एवं आवश्यकता का वर्णन कीजिए। What is the scope of what is the scope and needs of curriculum evaluating. तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट आपका रहता है शॉर्ट में, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा, अपने मॉडल पर इसको टिक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा यूनिट फाइव का शॉर्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहता है यूनिट फाइव का वो आपका ये रहता है कि विद्यालय एक सामुदायिक संसाधन है और समुदाय एक विद्यालय संसाधन है, पुष्टि कीजिए, ठीक है। School, school is a community resource and the community is a school resource, तो जस्टिफाई। तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट में इंपॉर्टेंट रहेगा, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा, अपने मॉडल पर इसको टिक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा शॉर्ट में कि पाठ्य पाठ्य पुस्तक के गुण एवं दोषों का वर्णन कीजिए। Describe the merits and demerits of a text book. तो ये क्वेश्चन भी इस शॉर्ट में आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट भी आप ले लीजिएगा, अपने मॉडल पर इसको टिक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहने वाला है यूनिट फाइव का। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहता है यूनिट फाइव का वो आपका ये है कि पाठ्य पुस्तक की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए आप क्या सिफारिश करेंगे, इसका वर्णन कीजिए। Explain the recommendations to enhance the quality of text book, explain it. तो ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा, अपने मॉडल पर इसको टिक कर लीजिएगा, शॉर्ट क्वेश्चन में आपका पूछा जा सकता है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की जो कि आपका यूनिट फाइव का इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है कि राष्ट्रीय पाठ्यक्रम ढांचा 2005 का संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए, ठीक है। एनसीएफ 2005 तो आपको 100% करके ही जाना है, उसका क्वेश्चन आपको एक जरूर रखा हुआ मिलेगा, ठीक है। राष्ट्रीय पाठ्यक्रम संरचना 2005 की प्रमुख विशेषताओं का संक्षेप में वर्णन कीजिए। Describe the salient features of the national curriculum framework 2005। तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, एनसीएफ 2005 तो जरूर आपको करके ही जाना है, इसका स्क्रीनशॉट भी आप ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि यूनिट फाइव का आपका इंपॉर्टेंट आपका रहने वाला है। तो यही थे आपके यूनिट फाइव के Most Important Questions जो भी मैंने आपको बताए हैं। तो यही क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट रहते हैं चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन आते रहे। कोई भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो mjpru यूनिवर्सिटी की BEd 1st year 2nd year के आपके बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइएगा, टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है। एमजेपी के BEd, MJP, mjpru, RU जितने भी BEd 1st year 2nd year के बच्चे हैं वो इस ग्रुप में ज्वाइन हो चुके हैं। काफ़ी सारे बच्चे हमारे ग्रुप में ज्वाइन हो चुके हैं, तो आप भी फटाफट से ज्वाइन हो जाएगा। इस ग्रुप का लिंक मैं आपको कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो चलिए अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहेगा, खुश रहेगा। धन्यवाद, नमस्ते, tata, thank you, bye bye, धन्यवाद।